कि कैसे हम पहुँच सकते हैं किसी भी प्रॉस्पेक्ट की हाँ तक, क्योंकि जब हम बात करते हैं नेटवर्क मार्केटिंग का और जब हम लोगों से मिलते हैं, उनको प्लान दिखाते हैं, तो हमें बहुत बार सुनने को मिलता है ना। तो आज के सेशन में हम जानेंगे वो कौन से तरीके हैं जिसपे काम करके आप पा सकते हैं ज़्यादा हाँ। तो क्या आप, आप लोग इसके लिए तैयार हैं? क्योंकि आज के सेशन में मैं आपको पहले बता देता हूं, आज के सेशन में मैं आपके सामने रखूंगा बहुत सारे सवाल और अगर आप उन सवालों के जवाब देंगे तो आपको समझ में आएगा कैसे आप पहुंच सकते हैं ना से लेके हाँ पे। तो please participate in the program ताकि आप उन सवालों के जवाब दे के जान सके कैसे आप पहुंचेंगे ना से हाँ तक। तो आज आज आइए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले अगर हम बात करें एक नई ज्वाइनिंग का, नया ज्वाइनिंग मतलब एक नया टीम बनाना, तो बिल्डिंग ए न्यू नेटवर्क, इसका क्या मतलब है? यानी अगर हम बात करें एक नई टीम बनाने की या किसी नए इंसान को ज्वाइन करवाने का, इसका क्या मीनिंग है? What is the meaning of building a new network? तो इसका मायने मीनिंग बहुत सिंपल है और वो क्या है? कोई भी ऐसा इंसान जो हमारे साथ मिलके Keva काइपो इंडस्ट्रीज के बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए तैयार हो जाता है, वो है हमारा नया नेटवर्क, नया ज्वाइनिंग, नई टीम। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जब हम लोगों से मिलते हैं, उन उनसे हम डिस्कशन करते हैं, तो जब लोगों से हमारी मीटिंग हो जाती है, हम अपनी बातों को उनके सामने रख देते हैं, तो जब हमारा ये काम हो जाता है तो हमारे सामने आता है एक बहुत ही कॉमन सवाल। वो क्या है? पीपल यानी लोग हमें देते हैं एक्सक्यूज, लोग हमें देते हैं बहुत सारे बहाने बताएंगे। बहाने क्या बताएंगे? लोग आपको बोल सकते हैं या बोलते भी होंगे कि मुझे आपका प्लान बढ़िया लगा, आपका प्रोडक्ट मुझे बढ़िया लगा, लेकिन मैं आपके साथ मिलके ये काम नहीं कर पाऊंगा, लेकिन हाँ आपने मुझे जो डेमो दिखाया, मुझे जो प्रोडक्ट के बारे में समझाया बताया, मैं आपसे परचेजिंग कर लेता हूं, मैं ये काम तो नहीं करूंगा लेकिन मैं आपसे परचेजिंग कर लेता हूं। क्या आपको भी ऐसे कुछ एक्सक्यूज, ऐसे कुछ बहाने मिलते हैं या नहीं? Please reply me in the chat box. क्या जब आप लोगों से मिलते हैं, क्या लोग आपको ही बोलते हैं कि मैं आपके साथ मिलके ये काम तो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन आपका जो प्रोडक्ट है, जो उत्पाद है, उसको मैं इस्तेमाल कर लूंगा? तो अगर आपको ऐसा कुछ ऑब्जेक्शन मिलते हैं तो प्लीज एक बार मुझे रिप्लाई कर दीजिए, क्या आपके सामने ऐसे सवाल आते हैं या नहीं?
ओके, तो अभी रिप्लाई मिलना शुरू है, ऐसे सवाल आते हैं आते हैं। देखिए सर, बिल्कुल आते होंगे, क्योंकि ये बहुत ही कॉमन है कि लोग आपको बोलेंगे कि यार मुझे, आपने मुझे जो कुछ दिखाया, बताया, समझाया, सब बढ़िया है, लेकिन मैं ये काम तो नहीं कर पाऊंगा, लेकिन आपका जो डेमो है, आपका जो उत्पाद मुझे वो अच्छा लगा, I can be a your customer. तो यहाँ पे सवाल ये आता है कि जब आप किसी से मिलते हैं तो वो इंसान, वो प्रॉस्पेक्ट आपके साथ काम करने को तैयार होगा या नहीं होगा, ये किन चीजों पे डिपेंड करेगा, वो कौन से फैक्टर्स हैं जिन पे डिपेंड करेगा कि कोई भी इंसान हमारे साथ मिलके काम करना चाहेगा या नहीं। तो इसको हम आगे देखते हैं। और जब बात आती है नया नेटवर्क बनाने का, कोई भी प्रॉस्पेक्ट जिससे हमने मीटिंग किया है वो हमारे साथ काम करने को तैयार होगा या नहीं होगा, ये डिपेंड करेगा प्योरली एंड प्योरली किन बातों पे, ये डिपेंड करेगा कि जो भी हमारा प्रॉस्पेक्ट है जिससे हमने मीटिंग किया है उसकी जो नीड्स है क्या उसको हमने पहचाना है। क्योंकि कोई भी इंसान चाहे वो कुछ भी खरीदता हो या कुछ भी वो करना चाहता हो, वो तब करेगा जब वो करने से उसकी जो नीड्स है, उसकी जो जरूरतें हैं, उनको हम पूरा कर पाएंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि जो भी प्रॉस्पेक्ट से आप मीटिंग करते हैं और वो आपको हाँ बोले, तो आपको क्या करना है, आपको उसकी नीड को पहचानना पड़ेगा, उसको चाहिए क्या। अगर आपने ये पहचान लिया तो आप हाँ तक पहुंच सकते हैं। अभी दिक्कत क्या है कि हम जाते हैं, अपना प्लान दिखाते हैं, डेमो दिखाते हैं और हमें ना यहाँ मिल जाता है। लेकिन अगर हम जो काम करते हैं उस काम करने के साथ साथ अगर हम ये पहचान लें कि हमारे प्रॉस्पेक्ट को क्या चाहिए, उसकी नीड क्या है, तो शायद हमारा जो हाँ का रेशो है वो बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। तो अगर आपको अपनी हाँ को बढ़ाना है तो उसके लिए पहला काम क्या है, आपको अपने प्रॉस्पेक्ट की नीड को पहचानना पड़ेगा, उसको चाहिए क्या, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है। उसके साथ साथ जब आप उसकी नीड को पहचान लेते हैं, उसके साथ साथ वो आपके साथ जुड़ेगा या नहीं जुड़ेगा, ये डिपेंड करेगा किस पे। Second factor is our influence, यानी उस प्रॉस्पेक्ट को हमने कैसे या कितना प्रभावित किया, उससे भी फर्क पड़ता है या उस पर भी डिपेंड करता है कि वो इंसान हमारे साथ ज्वाइन करेगा या नहीं। अगर हमारी प्रेजेंटेशन, अगर हमारी जो कम्युनिकेशन है, हमारा जो इंटरेक्शन रहे, अगर उसमें उस प्रॉस्पेक्ट को लगेगा कि इस इंसान के साथ मिलके मेरे जिंदगी में कुछ फायदा हो सकता है, तो वो आपके साथ जुड़ने को तैयार हो जाएगा। यानी वो देखेगा आपके प्रभाव को, और जितना ज्यादा प्रभावित करेंगे उतना ज्यादा आपको मिलेगा। हाँ, और तीसरा फैक्टर जिस पर डिपेंड करता है कि कोई आपके साथ जुड़ेगा या नहीं, वो डिपेंड करता है किस पे। थर्ड फैक्टर is हम अपने प्रॉस्पेक्ट को फॉलो अप कैसे करते हैं। तो ये तीन मेन फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से डिपेंड होता है, जिसपे फ़र्क पड़ता है कि कोई भी इंसान हमारे साथ जुड़ेगा या नहीं। पहला, हमें पहचानना है अपनी प्रॉस्पेक्ट की नीड को, प्रॉस्पेक्ट को चाहिए क्या। उसके साथ साथ हमें बढ़ाना है अपने प्रभाव को और करना है हमें शानदार, बेहतरीन, दमदार फॉलोअप। और जब हमारा फॉलोअप बढ़िया होगा, हमारा प्रभाव बढ़ेगा और हम पहचानेंगे हमारे प्रॉस्पेक्ट को क्या चाहिए, तो हमें मिलेगा ज़्यादा हाँ। क्या आप मेरी बात से सहमत हैं या नहीं? प्लीज़ आप मुझे रिप्लाई कीजिए ताकि मुझे लगे कि आप मुझे सुन पा रहे हैं। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो रिप्लाई कीजिए यस या no. I am waiting for your reply, please reply. Okay okay, thank you, thank you much. तो ऐसे रिप्लाई करते रहिए ताकि लगे कि हाँ आप मुझे सुन पा रहे हैं। तो सबसे पहले आज के सेशन में हम जानेंगे कि कैसे आप कर सकते हैं अपने प्रॉस्पेक्ट की नीड को आइडेंटिफाई। आपके प्रॉस्पेक्ट को क्या चाहिए उसको आप उसके मुँह से कैसे बुलवाएँगे। तो क्या आप इसके लिए तैयार हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि कैसे आपका प्रॉस्पेक्ट आपको बताएगा कि उसको क्या चाहिए, उसकी नीड क्या है? तो अगर आप, आप जानना चाहते हैं तो हम आगे बढ़ते हैं। और सबसे पहले अगर आपको अपने प्रॉस्पेक्ट की नीड को पहचानना है, अगर आपको अपने प्रॉस्पेक्ट की नीड को जानना है तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा अपने प्रॉस्पेक्ट से बहुत सारे सवाल, क्योंकि जब आप सवाल करेंगे और आपको उनका जवाब मिलेगा तो उस जवाब में आपको मिलेगा कि आपके प्रॉस्पेक्ट का नीड क्या है। तो जब भी आप जानना चाहते हैं नीड आइडेंटिफिकेशन, तो क्या करना पड़ेगा, आपको अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछने पड़ेंगे कुछ सवाल। और वो सवाल क्या है, देखिए अगर हम बात करें सवाल का, तो जब आप सवाल करेंगे और प्रॉस्पेक्ट जवाब देगा, उससे क्या होगा, उससे प्रॉस्पेक्ट के अंदर जो भी कुछ चल रहा है या जो भी वो चाहता है वो आपको डायरेक्टली या हिंट देके बताएगा। और यही है हमारा मकसद कि कस्टमर को चाहिए क्या, अगर वो हमें बता दे उसको हम उस हिसाब से क्लोज कर सकते हैं। तो पहला सवाल जो आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछेंगे, बहुत आसान सवाल है और आप पूछते भी होंगे क्या, जब भी आप अपने प्रॉस्पेक्ट से मिलेंगे आप उससे पूछेंगे, आप पूछते भी होंगे कि what do you do currently, अभी आप क्या काम करते हैं। वैसे आपको ये पता होता है जैसे आप मिले जाते हैं कि वो क्या काम करते हैं, लेकिन फिर भी जब आप डिस्कशन शुरू करेंगे तो आप पूछेंगे आप अभी क्या काम करते हैं, अभी आपका प्रोफेशन क्या है, आप कहीं नौकरी करते हैं, अपना बिजनेस करते हैं या कोई भी काम आप जो करते हैं, प्लीज आप मुझे अपने काम के बारे में बताइए। और इसके लिए आप अपने प्रॉस्पेक्ट को दीजिए कम से कम तीन से लेके पांच मिनट कि वो बताए कि वो अभी क्या काम करता है और कैसे काम करता है, उसके काम में वो क्या क्या चीजों को हैंडल करता है। तो पहला सवाल आपने पूछना है अपने प्रॉस्पेक्ट से कि वो अभी क्या काम करता है, चाहे वो कोई भी काम करता हो उसको सुनिए ध्यान से, उसको दीजिए तीन से पाँच मिनट। उसके बाद पूछिए आप अपने प्रॉस्पेक्ट से दूसरा सवाल जो है, दूसरा सवाल बहुत कॉमन है और वो है how long you are doing this. आप जो भी ये काम करते हैं, ये काम करते हुए आपको कितना समय हो चुका है। जैसे एग्जांपल, कोई आपको बोले कि मैं कोई प्राइवेट जॉब करता हूं, तो आपसे पूछिए आप जो भी जॉब करते हैं, ये जॉब करते हुए आपको कितना टाइम हो गया है, कितने टाइम से आप ये काम, ये नौकरी कर रहे हैं। ये है आपका दूसरा सवाल। तो आपको बताएगा प्रॉस्पेक्ट कि वो ये काम कब से कर रहा है। सेकंड सवाल के बाद आप जो तीसरा सवाल अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछेंगे वो सवाल क्या है? वो सवाल है कि आप पूछिए what do you like most about your work. आपको ये पूछना है कि आप जो भी काम करते हैं, चाहे वो कोई भी काम हो, चाहे वो नौकरी हो, अपना काम हो या कुछ भी एक्टिविटी करता हो, उस काम के अंदर, उस काम को करते हुए उस काम में उसको सबसे बढ़िया चीज क्या लगती है। अभी वो जो काम कर रहा है वो काम करते समय उसको उस काम में सबसे बढ़िया क्या चीज लगती है। तो आपको बताएगा कि उसको क्या अच्छा लगता है अपने वर्तमान काम को लेके। तो अगर हम इस चीज को आगे बढ़ाएं, इस चीज के बारे में हम आगे बात करें, चौथा सवाल जो आपने पूछना है अपने प्रॉस्पेक्ट से वो क्या है? फोर्थ क्वेश्चन आपने पूछना है क्या? फोर्थ क्वेश्चन इज, आप पूछिए अपने प्रॉस्पेक्ट से what is the most exciting moment in your work. यानी आप जो काम करते हैं उस काम में सबसे ज्यादा खुशी आपको कब मिलता है। और आमतौर पर मैं बात करूँ नौकरी वालों का, तो जो लोग नौकरी करते हैं जब उनको सैलरी मिलता है तो वो होते हैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड। फिर भी आप पूछिए कि आप जो काम करते हैं उस काम को जब आप कर रहे होते हैं तो वो कौन सा क्षण होता है, वो कौन सा टाइम होता है जब आपको होती है इस काम की वजह से सबसे ज्यादा खुशी, कौन सा होता है आपका सबसे हैप्पीएस्ट मोमेंट। पांचवा सवाल जो आपने पूछना है अपने प्रॉस्पेक्ट से वो है, अपने प्रॉस्पेक्ट से आप पूछिए what are the biggest challenge of your work. आप अभी जो भी काम करते हैं वो काम करने में आपके सामने सबसे बड़ी मुसीबतें, सबसे बड़ी परेशानियाँ, दिक्कतें, समस्याएँ क्या आती है? क्योंकि हर काम, चाहे वो कोई भी काम हो, उसमें परेशानियाँ, दिक्कतें तो रहेंगी। तो आप पूछिए कि आप अभी जो काम करते हैं उस काम में आपके सामने कौन-कौन सी और क्या-क्या परेशानियाँ आपको मिलती हैं। छठा सवाल जो आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछेंगे वो सवाल है, सिक्स क्वेश्चन इज, आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछिए, क्या पूछिए, what do you don't like about your work. आप अभी जो भी काम करते हैं उस काम को करने में आपको कौन सा ऐसा एक्टिविटीज है, कौन सा ऐसा मूवमेंट है या कौन सा ऐसा काम है जो आपको करना पसंद नहीं है। आप जो काम करते हैं उस काम में कौन सा ऐसा काम है जो अभी आपको करना पसंद नहीं है, तो आपको बताएगा कि अभी वो जो भी काम करता है उस काम में क्या उसको पसंद नहीं है। ये है हमारा सवाल नंबर छह। अब आप पूछेंगे उससे सवाल नंबर सात जो है सिक्स सेवन क्वेश्चन is, जब आप सातवां सवाल पूछे उससे पहले क्या करिए, आप दीजिए अपने प्रॉस्पेक्ट को ज्यादा बोलने का मौका और खुद बोलिए कम, लिसन मोर, स्पीक लेस, क्योंकि आपने पूछा है सवाल तो आपको जो प्रॉस्पेक्ट है उसको दीजिए आप ज्यादा समय उसको जवाब देने का, क्योंकि जब आप ये सवाल पूछेंगे और प्रॉस्पेक्ट, प्रॉस्पेक्ट आपको जवाब देगा तो कहीं ना कहीं वो आपको हिंट देगा या डायरेक्टली बता देगा कि उसकी नीड क्या है, उसको क्या चाहिए, उसके रिक्वायरमेंट्स क्या है। लेकिन जब आप ये काम कर लेंगे उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे और पूछेंगे सातवां सवाल, वो है क्वेश्चन नंबर सेवन is, आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछिए क्या कि आपके सपने क्या हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आता है हमारा ड्रीम पार्ट, आपके सपने क्या हैं, क्योंकि हर इंसान चाहे वो कोई भी हो सबके पास होते हैं कुछ ना कुछ सपने। तो आप छह सवाल पूछने के बाद अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछिए कि आपके जिंदगी में सपने क्या क्या हैं, आप जिंदगी में क्या क्या अचीव करना चाहते हैं, क्या पाना चाहते हैं, तो आपको जो प्रॉस्पेक्ट आपको बताएगा उसके ड्रीम्स क्या हैं। और जब आपको बता दे अपने ड्रीम, फिर आपने पूछना है अपना आठवां सवाल, और वो क्या है, व्हाट आर योर गोल्स. पहले हमने पूछा आपके ड्रीम क्या है, अब पूछा आपके गोल क्या है, यानी गोल मतलब लक्ष्य, जो भी आपका ड्रीम है उसको आप कब तक पाना चाहते हैं, वो बन जाता है हमारा गोल। तो आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछिए कि आपके जो ड्रीम है, चलो वो तो ठीक है, लेकिन आपके जिंदगी में गोल्स क्या है, आपके लक्ष्य क्या है। जब आप दुनिया से जाएँगे, दुनिया से जाने से पहले आप क्या-क्या चीज को अचीव करना या पाना चाहते हैं, व्हाट आर योर गोल. तो आपका प्रॉस्पेक्ट आपको बताएगा कि उसके गोल जिंदगी को लेके क्या-क्या है। उसके बाद आप पूछिए नौवां सवाल। नौवां सवाल क्या है, वो सवाल है आप पूछिए which one is your dream car. आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछ सकते हैं कि आपके ड्रीम कार कौन सी है, यानी आप कौन सी गाड़ी को खरीदना चाहते हैं? क्या है आपका ड्रीम कार? और जब आप ये सवाल पूछेंगे तो आपको प्रॉस्पेक्ट बताएगा कि उसका ड्रीम कार क्या है। तो मैं आप, आप लोगों से पूछता हूं कि आपका ड्रीम कार क्या है? Please reply me in the chat box, आपका ड्रीम कार क्या है? ये सवाल है मेरी तरफ से आप सबके लिए, आपका ड्रीम कार क्या है? What is your dream car? Please reply me. तो रिप्लाई आना स्टार्ट हो गए हैं, BMW, XUV, Jaguar, okay great, बाकी Mercedes Benz, great great, Audi, Jaguar, Pajero, Scorpio, Royal, Rolls Royce, Honda City, Jaguar, great great. तो देखिए हमने बात किया कि आपने से पूछना है अपने प्रॉस्पेक्ट से कि आपकी ड्रीम कार कौन सी है, आपकी ड्रीम कार क्या है, तो आपको बताएगा कि वो कौन सी कार को पाना चाहता है। उसके बाद आप पूछेंगे अपना सवाल नंबर 10, और वो क्या है, सवाल नंबर 10 है, आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछिए अगला क्वेश्चन, that is कि अगर भगवान आपको एक मौका दे कि आपकी जो कार आप खरीदना चाहते हैं वो आप खरीद पाए, तो वो कार कौन सी होगी। पहले हमने पूछा आपकी ड्रीम कार क्या है, फिर पूछा अगर भगवान आप पे मेहरबान हो जाए और आपकी विश को पूरा कर दे तो आप ये बताइए आप कौन सी कार खरीदना चाहेंगे। यहाँ पे क्या पूछा हमने, यहाँ पे सवाल वही है कि तरीका क्या है, तरीका थोड़ा सा अलग है। हमने जानना चाहे कि वास्तव में इसको ये कार चाहिए या नहीं। हमने बोला कि भगवान अगर आपको मौका दे कि आप कुछ भी विश को पूरा कर लें तो कौन सी विश आप मांगेंगे, कौन सी कार आप भगवान से मांगेंगे। ये हमारा सवाल नंबर 10, ताकि हमें मिले confirmation for his dream car. और इसी के साथ हम पूछेंगे अपना सवाल नंबर 11 जो है, आप पूछिए which country do you want to go for travel. आप कौन-कौन से विदेश की यात्राएं करना चाहेंगे। हर किसी का सपना होता है कि मैं इस देश में घूमने जाऊं, मैं यहाँ पे घूमने जाऊं, तो आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछ सकते हैं कि आपका विदेश यात्रा करने के लिए कौन से देश में आप जाना चाहेंगे, तो आपको बताएगा भी कि वो कहाँ पे घूमने के लिए जाना चाहेगा। बारहवां सवाल जो आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछेंगे ताकि उसकी नीड को आप बाहर निकालें, वो क्या है, question number 12 is what kind of dream home you would like to have. यानी आपका जो सपनों का घर है वो आप कैसा पाना, कैसा बनाना चाहते हैं। आपका जो ड्रीम हाउस है वो आपके हिसाब से कैसा होना चाहिए, उसमें कमरे कितने हो, कितने बीएचके का हो, किस सिटी में हो, कैसा उसका साइज हो, ये सब क्या है, ये है हमारा ड्रीम होम। तो आप पूछिए कि आपका ड्रीम होम कैसा है, तो आपको बता सकता है आपका प्रॉस्पेक्ट उसका ड्रीम होम क्या है। उसके बाद आप पूछेंगे सवाल नंबर 13 जो है, आप पूछिए what is your dream monthly income ये बहुत ज़रूरी है। और ये मैं आप सबसे भी पूछना चाहूँगा कि आपका ड्रीम महीने का इनकम आप कितना पाना चाहते हैं? कितना आप चाहते हैं महीने में कम से कम रुपया कमाना? प्लीज़ रिप्लाई कीजिए चैट बॉक्स में। आप एक महीने में कम से कम कितना पैसा कमाना, कितने रुपए कमाना चाहते हैं? What is your dream monthly income please reply please reply okay reply आना स्टार्ट हो गए हैं। तो कोई बोला एक करोड़, दस लाख, पाँच लाख, सात लाख, तीन लाख, दस लाख, एक करोड़। ओके करोड़पति बहुत सारे हैं। ग्रेट ग्रेट तो ऐसे ही आप पूछिए आप पूछिए अपने प्रॉस्पेक्ट से कि वो महीने में कितना ड्रीम इनकम चाहता है। तो आपको पता है कि वो कितना इनकम कमाना चाहता है। उसके बाद आप पूछिए सवाल नंबर चौदह, वो क्या है? आप पूछिए कि अगर हम बात करें इनकम का तो इनकम के अलावा अगर आप पूछ सकते हैं what monthly income you want for your family as a security ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अपने परिवार के लिए सुरक्षा के तौर पे कितना इनकम हर महीने पाना चाहते हैं? अगर आप दुनिया में ना रहे तो आपके परिवार को आपके जाने के बाद कितना इनकम मिलता रहे, वो इनकम कितना आप चाहते हैं, वो भी आपके लिए है एक बहुत क्रूशियल सवाल, ताकि आपके परिवार को कोई दिक्कत का सामना करना ना पड़े। तो ये है हमारे चौदह सवाल, लेकिन यहाँ पे सवाल खत्म नहीं होते। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे सवाल नंबर पंद्रह का, जो पूछेगा अपने प्रॉस्पेक्ट से। और ये क्या है, सवाल नंबर पंद्रह है आपके लिए, और वो सवाल है, if you achieve all your dream what it would mean personally personally to you. यानी आप पूछिए अपने प्रॉस्पेक्ट से, अगर आपके जो भी सपने हैं, अगर वो सारे सपने आपके पूरे हो जाएँ तो आपको कैसा लगेगा, आप कैसा फील करेंगे। मैं आपसे पूछता हूं, अगर आपके सारे सपने पूरे हो जाएं तो आपको कैसा लगेगा, आप कैसा फील करेंगे। Please reply me in the chat box. अगर आपके सारे सपने पूरे हो जाएं तो आप कैसा फील करेंगे, आपको कैसा लगेगा। Please reply. Top of the world, जबरदस्त, जीवन जीने का मतलब हो जाएगा पूरा, ग्रेट। और कोई रिप्लाई? अगर आपके सारे सपने पूरे हो जाएं तो इससे पर्सनली आपको कैसा लगेगा? अमेजिंग, जबरदस्त, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, ग्रेट। तो ऐसे आपने पूछना है अपने प्रॉस्पेक्ट से, अगर आपके सारे सपने पूरे हो जाएं तो पर्सनली आपको कैसा फीलिंग आएगा। अब पूछिए सवाल नंबर 16, और वो क्या है, आप पूछिए सवाल नंबर 16, what now a day you are doing to achieve all this यानी आपका जो भी सपने हैं वो पूरा करने के लिए आप आजकल क्या काम कर रहे हैं? कौन सा काम कर रहे हैं? ये बहुत क्रूशियल है। यहाँ पे थोड़ा सा उसको ठेस लग सकता है, लेकिन लगना चाहिए, क्योंकि अब उसको हमने थोड़ा सा जगाना है, बताना है कि आप जो काम कर रहे हैं शायद उससे जो आप चाहते हैं वो आपको हासिल नहीं होगा। आप पूछिए कि आप अपने जो भी सपने जिनको पूरा करने से आपको मजा आएगा, आप एंजॉय करेंगे, अच्छा लगेगा, वो सब पूरा करने के लिए अभी आप कौन सा काम, कैसा काम कर रहे हैं। उसके बाद आएगा सवाल नंबर सत्रह, और वो है that is what you are doing from since five years and if you keep continuing doing the same for next five year does your dream will come true. यानी आप पूछिए कि आप पिछले पाँच साल से जो काम कर रहे हैं, अगर वही काम आप अगले पाँच साल तक करते रहे तो क्या आपके सारे सपने पूरे होंगे या नहीं? ये बहुत कड़वा सवाल है। आप क्या पूछ रहे हैं? आप जो काम पाँच साल से कर रहे हैं और वही काम आ, आप अगले पाँच साल तक करते रहे तो क्या वो काम करने से आपके सारे सपने पूरे हो जाएँगे या नहीं? तो आपका प्रश्न बोलेगा यस या नो। उसके बाद आपने पूछना है एक आखिरी सवाल, वो क्या है? ये पूछने के बाद आप पूछेंगे last but the most crucial question and that is, आप पूछिए अगर आपको मौका मिले, अगर मैं आपको एक ऐसा मौका दूँ जहाँ पे काम करके आप अपने सारे सपनों को पूरा कर पाएँगे, तो क्या आप हमारे साथ काम करना पसंद करेंगे या नहीं? ये सवाल है लास्ट बट मोस्ट क्रूशियल। अगर मैं आपको एक ऐसा अपॉर्चुनिटी, ऐसा मौका आपको मैं दूँ, बताऊँ जिसमें काम करके आपके जो ड्रीम्स हैं उनको आप अचीव कर सकते हैं, तो क्या आप उसको लेना चाहेंगे या नहीं? तो जब हमने इतना कुछ मेहनत किया है तो शायद वो बोल सकते हैं कि हाँ मुझे आप बताइए आपके पास क्या मौका है, और जो भी वो मौका आपको देता है उसको आप एनकैश कीजिए और बताइए उसको अपना business plan as per his need. क्योंकि पहला इंपोर्टेंट क्या है? इंपोर्टेंट है उसकी नीड को जानना, पहचानना और उसको ये बताना कि आप जो काम करते हैं शायद उससे आपकी नीड कंप्लीट नहीं होगी। देखिए मेरे पास वो समाधान है, वो सोल्यूशन है जिसपे काम करके you can achieve your dream. तो ये है अट्ठारह सवाल जो आप अपने प्रॉस्पेक्ट से पूछेंगे ताकि उसकी नीड को हम आइडेंटिफाई कर सकें। उसके बाद आता है हमारा दूसरा पॉइंट, और क्या है? सेकंड पॉइंट वाज, अगर हमें ज्वाइनिंग बढ़ाना है तो क्या करना पड़ेगा? उसके लिए नीड के साथ साथ हमें बढ़ाना है अपने प्रभाव को, अपने हमें बढ़ाना है अपने इन्फ्लुएंस को। और इन्फ्लुएंस की बात करें तो इन्फ्लुएंस मतलब कहें प्रभाव, और प्रभाव मतलब हमारा लीडरशिप क्वालिटी। अगर हमारी बातों से, हमारे काम से, हमारे एक्शन से, हमारे एटीट्यूड से अगर लोग प्रभावित होते हैं then we are a leader. और जब आप लोगों से मिलते हैं और आपसे मिलके अगर लोग प्रभावित हो जाते हैं तो वो आपके साथ काम करना पसंद करेंगे और आपको हाँ बोल सकते हैं। तो उसके लिए करना है, उसके लिए हमें अपनी नॉलेज को लगातार बढ़ाना है, क्योंकि जब हमारे अंदर जानकारी होगी, हमारे पास ज्ञान होगा, हमें अपने काम की सीख होगी, हमें अपने काम की डेप्थ नॉलेज होगी, तो वो नॉलेज क्या करेगी, वो नॉलेज दिखेगी हमारी बातों में, हमारे व्यवहार में, हमारे कम्युनिकेशन में। उससे क्या होगा, उससे बढ़ेगा हमारा प्रभाव, और प्रभाव बढ़ेगा तो होगा ज्यादा chances of getting a yes. तो क्या करना है, हमें लगातार अपनी नॉलेज को बढ़ाना है, हमें लगातार कीवा के बारे में ज्यादा सीखना है, चाहे वो कीवा का प्रोफाइल, कीवा का प्लान, कीवा का डेमो, कीवा के प्रोडक्ट के बारे में हमें और ज्यादा सीखना है, ताकि जब हम लोगों से मिले तो उनको हम बेहतर तरीके से कन्विंस कर, कर पाए और वो हो हमारी बातों से प्रभावित। उसके साथ साथ अगर आपको करना है लोगों को प्रभावित, क्या चाहिए, नॉलेज के साथ साथ आपको चाहिए क्या, आपको चाहिए एंथुजियाज्म। जब भी आप लोगों से मिले, मीटिंग करें, तो उनसे मिलिए एक नए जोश, जुनून, उत्साह के साथ, क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं जो आपके जुनून को देख के भी आपके साथ ज्वाइन करना पसंद करते हैं, because enthusiasm एक ऐसी चीज है जो दिखता है और दिखता है तो बिकता है। तो अगर आपको अपने प्रभाव को बढ़ाना है तो जानकारी के साथ साथ आपको बढ़ाना है अपने ऊर्जा के लेवल को, अपने उत्साह को, अपने जुनून को। और आपकी बातों में, काम में अगर जानकारी और उत्साह मिल जाएंगे तो आपका प्रभाव और ज्यादा बढ़ेगा, और प्रभाव बढ़ेगा तो आपको मिलेगा ज्यादा यस। ये था हमारा point number two, that is influence. और तीसरा पॉइंट था हमारा फॉलो अप। अगर आप चाहते हैं कि आपको ज्यादा ज्वाइनिंग, ज्यादा यस मिले, तो आपने नीड को पहचान लिया, प्रभाव को बढ़ा लिया, आप में एंथुजियाज्म, एंथुजियाज्म भी बहुत शानदार है, लेकिन अगर हम फॉलो अप नहीं करेंगे तो हमें ज्वाइनिंग नहीं मिलेगा, हमें सेल्स नहीं मिलेगा। तो ये सब पाने के लिए हमें फॉलो अप करना पड़ेगा। Follow up is very crucial, follow up is mandatory, ये ऑप्शनल नहीं है, फॉलो अप तो हमें करना पड़ेगा। There is no option of letting follow up out. अगर हमें ज्वाइनिंग लेना है, सेल्स लेना है, तो फॉलो अप करना पड़ेगा। और अगर बात करें हम फॉलो अप की, तो always remember, don't forget to follow up. जिसके साथ आपने बातचीत किया है, प्लान दिखाया है, डेमो दिखाया है, कभी भी उसको छोड़िए मत विदाउट फॉलो अप किए हुए। क्यों अगर बात करें हम फॉलो अप का, तो फॉलो अप कहता है खुद ही फॉलो अप, फॉलो अप, फॉलो अप यानी अगर आप लोगों से मिलने के बाद उनको फॉलो करते रहेंगे, उनसे बातचीत, कम्युनिकेट, सवाल जवाब करते रहेंगे, तो आप लगातार आपका टीम, आपका बिजनेस, आपका इनकम हमेशा अप अप बढ़ता रहेगा। तो अगर बात करें फॉलो अप का, तो यहाँ पे पॉइंट क्या आता है कि फॉलो अप करना ऑप्शनल नहीं है। अगर आपको ज्वाइनिंग बढ़ानी है, सेल बढ़ानी है, तो फॉलो अप करना पड़ेगा। उसके साथ साथ अगर बात करें फॉलोअप का, अगर आपने फॉलोअप नहीं किया तो आपने जो भी मेहनत किया था, जो भी प्रयास किए थे, जो भी एक्शन लिए थे, सब हो जाएँगे बेकार। अगर आपने फॉलोअप टाइमली नहीं किया तो फॉलोअप हमें करना पड़ेगा ताकि हमारी मेहनत बेकार ना हो। और जब आप फॉलोअप करेंगे तो क्या होगा, हमारे फॉलोअप से क्या होता है, फॉलोअप से होता है क्या, हमारे जो पार्टीज हैं, चाहे आप बात करें अपना या बात करें प्रॉस्पेक्ट का, बोथ पार्टीज करती है इंटरेक्शन। उससे क्या होता है, उस इंटरेक्शन से के अंदर होते हैं बहुत सारे सवाल, बहुत सारे जवाब, बहुत सारे ऑब्जेक्शन, और जब आप लोग हैंडल करते हैं तो आपको मिलता है हाँ की प्रोबेबिलिटी आपको ज्यादा हो जाती है। लेकिन इसके लिए आपको फॉलो अप करना पड़ेगा। फॉलो अप करेंगे तो आपको सेल्स मिलेगा, फॉलो अप करेंगे तो मिलेगा आपको ज्वाइनिंग। और इसलिए बोलते हैं कि सेल्स की फील्ड के अंदर follow up is the key for sales closing. अगर आपको सेल क्लोज करना है तो आपको फॉलो अप करना पड़ेगा। तो जब भी आप किसी प्रॉस्पेक्ट से मिलते हैं, वो आपके साथ ज्वाइन करेगा या नहीं करेगा, ये डिपेंड करेगा किस पे, हमने उसकी नीड को पहचाना या नहीं, हमारा प्रभाव उसके ऊपर कैसा पड़ा और कैसे किया हमने फॉलो अप। अगर हमारा फॉलो अप बेहतर होगा, प्रभाव शानदार पड़ेगा और हम पहचानेंगे अपने प्रॉस्पेक्ट की नीड को, तो हमें मिलेंगी बहुत ज्यादा यस और मिलेंगे बहुत कम नो। और एक बार मैं लास्ट में जाना चाहता हूं, अगर इन तीन पॉइंट के ऊपर हम काम करें, अगर हम जान लें प्रॉस्पेक्ट की नीड को, अपने प्रभाव को बढ़ा दें और करें लगातार फॉलो अप, तो क्या आपको ज्वाइनिंग कम मिलेगा या ज्यादा? Please reply me in the chat box. अगर आप ये सारे काम कर लेते हैं तो क्या आपका ज्वाइनिंग का जो रेशियो है वो घटेगा या बढ़ेगा? ज्वाइनिंग ज्यादा मिलेगा या मिलेगा कम? प्लीज रिप्लाई। ज्यादा मिलेगा, ज्यादा होगा, बढ़ेगा, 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 बढ़ेगा। बिल्कुल सर बढ़ेगा, लेकिन ये बढ़ेगा तभी जब इन पॉइंट्स के ऊपर आप काम करेंगे, एक्शन लेंगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा, रिएक्शन मिलेगा, जैसा होगा एक्शन वैसा मिलेगा परिणाम। तो ये था हाँ तक पहुंचने का तरीका और इस तरीके से आप काम करते हैं तो डेफिनेटली आपका जो नंबर ऑफ ज्वाइनिंग है, नंबर ऑफ रेशियो है, वो बहुत ज्यादा बढ़ सकता है। तो आज के लिए मेरी तरफ से फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much. और आपको सेशन अच्छा लगा हो तो you can share this session on Facebook page, that is Keva Kaipo Industries Private Limited. Thank you, thank you very much.